नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं तो गवर्नमेंट के द्वारा एक ऐसा कार्ड बनाया जा रहा है जिससे हर महीना सैलरी मिलने वाला है। और इस कार्ड को बनाने के लिए कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, घर बैठे अपना मोबाइल लैपटॉप के माध्यम से मात्र पाँच मिनट में कार्ड को बनाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री में कार्ड को बनाना है। कैसे बनाना है, क्या इसका प्रोसेस है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है, सारा कुछ इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इस कार्ड को बनाने से पहले हम जान लेते हैं कि इस कार्ड को बनाने के लिए हमारे पास क्या-क्या डॉक्यूमेंट होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि पहला नंबर में आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, तो ही आप इस कार्ड को बना सकते हैं। दूसरा नंबर में आपके पास राशन कार्ड होना चाहिए और तीसरा नंबर में आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए। और ये पैन कार्ड जो है कि ज़रूरी नहीं है, अगर आपके पास पैन कार्ड है तो दे सकते हैं, अगर नहीं है तो पैन कार्ड को छोड़ सकते हैं। चौथा नंबर में आपके पास जो है कि पासपोर्ट साइज का एक फ़ोटो होना चाहिए। पांचवा नंबर में आपके पास जो है कि मोबाइल नंबर होना चाहिए। और इस कार्ड को गरीबी रेखा से नीचे वालों के लिए बनाया जा रहा है। तो ये सारा डॉक्यूमेंट अगर आपके पास है तो फिर आप पाँच मिनट में इस कार्ड को बना सकते हैं और गवर्नमेंट से बेनिफिट उठा सकते हैं। दोस्तों, घर बैठे इस कार्ड को बनाने के लिए सबसे पहले इस पोर्टल पे चले आना है और इस पोर्टल पे कैसे आना है उसके लिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। अगर वीडियो को पूरा लास्ट तक नहीं देखते हैं तो फिर आपको समझ में नहीं आएगा कि इस पोर्टल पे आना है तो कैसे आए। दोस्तों, अभी तक कितने लोग का कार्ड बनाया गया है, कितने लोग का इशू किया गया है, यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल्स में काउंट करके बताया गया है। दोस्तों, कार्ड बनाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है अप्लाई फॉर जॉब कार्ड, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार के एक एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। इस फॉर्म को फिलअप करते समय मिस्टेक से भी गलती नहीं करना है, नहीं तो कार्ड नहीं जनरेट होगा। तो दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया है कि अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अर्बन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो रूरल वाले ऑप्शन को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे फुल नेम को टाइप कर देना है, जिसके नाम से कार्ड बना रहे हैं उसका फुल नेम यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद ये साइड में चले आना है, यहाँ पे उसका डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। जो भी आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ होगा वही डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपसे पूछा गया है क्या अपने परिवार का आप मुखिया हैं। अगर आप मुखिया हैं तो यहाँ पे यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे हेड ऑफ फैमिली वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करना है, जो भी जेंडर होगा यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद ए साइड में चले आना है। अब यहाँ पे अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे अपना फुल एड्रेस को फिलअप कर देना है। जो भी आपके आधार कार्ड पे एड्रेस होगा सेम यहाँ पे एड्रेस को फिलअप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट करना है, ब्लॉक के नेम को यहाँ पे सिलेक्ट करना है, पंचायत के नेम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे यूएलबी के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे अपना एरिया का पिन कोड नंबर को टाइप कर देना है। जो भी आपके एरिया का पिन कोड नंबर होगा टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एक बॉक्स। बॉक्स पे सबसे पहले टिक आउट करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे जो भी बताया गया है सबसे पहले यहाँ पर आकर सही तरीके से रीडिंग कर लेना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एक I agree का बॉक्स। I agree के बॉक्स पे टिक आउट करना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सबमिट। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जॉब कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन हो जाता है। और दोस्तों इसका स्टेटस देखने के लिए या फिर डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है थ्री लाइन, थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एप्लीकेशन, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ट्रैक एप्लीकेशन का ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो आपको एप्लीकेशन नंबर मिला है यहाँ पे टाइप करना है, आधार नंबर को टाइप करना है, कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप करना है, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी स्टेटस होगा आपके सामने ओपन हो जाएगा। और दोस्तों एक कार्ड जो है कि चौदह दिन के अंदर जो है कि बनकर रेडी हो जाता है। और जैसे कार्ड बन जाता है तो यहीं से आप जो है कि डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड जॉब कार्ड के ऑप्शन जो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे अपना जॉब कार्ड नंबर को टाइप करना है, आधार नंबर को टाइप करना है, कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना है, डाउनलोड जॉब कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस पोर्टल पे कैसे आना है। और यहाँ पे जो हमने डेमो दिखाए हैं ये झारखंड का है। ब्राउजर में टाइप करना है एम एस ओ वाई और यहाँ पे टाइप करना है झारखंड। अगर आप झारखंड स्टेट से बिलोंग करते हैं तो इस प्रकार से टाइप करना है और यहाँ पे जो फर्स्ट वाला लिंक दिख रहा है इसी लिंक के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार से पोर्टल ओपन हो जाता है और यहीं से आप जो है कि जॉब कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उसके लिए क्या करना है, ब्राउजर में टाइप करना है NREGA job card apply. Type करने के बाद फिर आपको सर्च करना है। अगर आपके स्टेट में ऑनलाइन का सर्विस अवेलेबल होगा तो सबसे ऊपर में ही लिंक देखने के लिए मिलेगा और उसी लिंक के ऊपर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इस कार्ड को अगर आप बना लेते हैं तो गवर्नमेंट के द्वारा आप सभी को सौ दिन का गारंटी रोजगार दिया जाएगा। और एक दिन का मजदूरी हर स्टेट में अलग अलग, यहाँ पे देखिए दिखाया गया है कि हर स्टेट में अलग अलग मजदूरी चार्ज दिया जाता है। अगर आप झारखंड से हैं तो एक दिन का मजदूरी चार्ज यहाँ पे देखिए दिया गया है दो सौ पैंतालीस।
रुपया। अगर आप आंध्र प्रदेश से हैं तो यहाँ पे देखिए एक दिन का मजदूरी रखा गया है तीन सौ रुपये। और इस लिस्ट को अगर आप सही तरीके से रीडिंग करना चाहते हैं तो दोस्तों टेलीग्राम चैनल पे इसका पीडीएफ हम सेंड कर देंगे। अगर आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हैं तो चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस तरीका से जॉब कार्ड बनाकर गवर्नमेंट से आप बड़ी बड़ी बेनिफिट उठा सकते हैं।